दोस्तों, आईपीसी के सेक्शन 323 में यदि किसी व्यक्ति पर कार्रवाई होती है तो वह व्यक्ति अपना बचाव कैसे कर सकता है या इस सबसे कैसे बच सकता है, आज की वीडियो में हम सभी इस पर डिटेल में चर्चा करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि वह कौन से उपाय हैं, वह कौन से तरीके हैं जिससे कोई व्यक्ति अपना बचाव कर सकता है, इसके बारे में विस्तार से जानने वाले हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। साथ ही यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, IPC SECTION 323 में अपने बचाव से पहले हम जान लेते हैं कि IPC SECTION 323 कब लगती है या किस अपराध में लगती है। देखिए दोस्तों, IPC SECTION 323 साधारण मारपीट में लगाई जाती है। किन्हीं दो पक्षों में विवाद होता है तो उसमें किसी एक पक्ष द्वारा दूसरे पक्ष को साधारण चोट पहुंचाना। साधारण चोट का अर्थ है हाथ या पैरों से चोट पहुंचाना, या कह सकते हैं जिसमें मृत्यु की संभावना ना हो, जैसे कि थप्पड़ मार देना, घूंसों से प्रहार करना आदि होता है। ऐसे अपराधों में IPC SECTION 323 के तहत कार्रवाई की जाती है। अब कार्रवाई होने के पश्चात इसमें जांच या अन्य पूरी प्रक्रिया होती है। तो ऐसे में किसी व्यक्ति के ऊपर इस सेक्शन में कार्रवाई होती है तो वह कोर्ट में अपना बचाव कैसे कर सकता है, इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। देखिए, यदि आप आईपीसी की धारा 323 मामले का सामना कर रहे हैं और आपको अपना बचाव करने की आवश्यकता है तो पहला और सबसे महत्वपूर्ण कदम यह है कि आपको एक अनुभवी आपराधिक बचाव वकील नियुक्त करना होगा। उसके बाद आप अपने बचाव का समर्थन करने वाले किसी भी सबूत को इकट्ठा करने के लिए अपने वकील के साथ जो है मिलकर काम कर सकते हैं। इसमें सीसीटीवी फुटेज हो गया, मेडिकल रिपोर्ट या कोई अन्य इससे जुड़े दस्तावेज शामिल हो सकते हैं जो आपकी बेगुनाही साबित करते हों, आपका बचाव करते हों। और इसके बाद आपके लिए महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि आपका इरादा चोट पहुंचाने का नहीं था घटना में या घटना अचानक हुई थी, तो आपके बचाव से इस बिंदु को स्थापित करने पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए कि आपका इस प्रकार से चोट पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था। देखिए, यदि आपने आत्मरक्षा में या किसी और को नुकसान से बचाने के लिए अपराध किया है तो आपको इस दावे का समर्थन करने के लिए आपको सबूत पेश करना चाहिए कि आपने उचित बल का प्रयोग किया है और अपनी या दूसरों की रक्षा के लिए। दोस्तों, यहाँ पर एक बहुत जरूरी चीज यह भी दिखा सकते हैं, यदि संभव हो आपके मामले में, तब यदि आप यह दिखाने के लिए साक्ष्य गवाह प्रदान कर सकते हैं कि चोट लगने पर या घटनास्थल पर आप मौजूद ही नहीं थे, तो ये आपके पक्ष में एक मजबूत बचाव हो सकता है। अब इसके साथ ही आपका वकील जो है वो क्या करेगा कि अभियोजन पक्ष के गवाहों से अपने उनके बयानों को चुनौती देने और उनकी गवाही में किसी भी विसंगति या विरोधाभास को उजागर करने के लिए जिरह करेगा उनसे। और इसके अलावा यदि आपको दूसरे पक्ष द्वारा दिए गए जो सबूत दिए हैं उनमें विश्वसनीयता के बारे में कोई संदेह है तो आप अपने वकील द्वारा अभियोजन पक्ष द्वारा प्रस्तुत साक्ष्य की स्वीकार्यता या प्रामाणिकता को चुनौती दी जा सकती है। तो इस प्रकार से आप IPC SECTION 323 के मुकदमे से अपना बचाव कर सकते हैं। और साथ ही याद रखें कि प्रत्येक मामला जो है वह अद्वितीय होता है या क्षेत्राधिकार और परिस्थितियों में भिन्नता हो सकती है, इसलिए एक अच्छे अधिवक्ता से परामर्श आप अवश्य लें। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।